Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. Cryptocurrency market last दो दिन से काफी नीचे चल रही है। इनफैक्ट अगर हम बात करें स्टार्ट ऑफ 22 से, वहां से कहीं ना कहीं Cryptocurrency मार्केट जो है वो नीचे की तरफ स्लाइड डाउन कर रही है। क्या होगा Cryptocurrency मार्केट का in the second half of the year, उस वो जानना भी हमारे लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है। एंड ये कहीं ना कहीं डिपेंड करता है on few factors across the globe. Cryptocurrency की अगर हम बात करें तो वहाँ पे काफ़ी अच्छी न्यूज़ निकल कर आ रही है, काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट्स हो रही है, but the overall economic condition वो कहीं ना कहीं आज की डेट में बहुत मैटर करती है। एंड चार ऐसी बड़ी न्यूज़ है जो कहीं ना कहीं इफेक्ट करेगी, फिर वो चाहे Cryptocurrency हो, फिर चाहे वो शेयर मार्केट्स हो, फिर चाहे वो गोल्ड हो या कोई भी और इन्वेस्टमेंट है जहाँ पे आप इन्वेस्ट करते हैं। क्या वो सारी चीज़ें हैं, एक एक करके बात करेंगे। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके comment सेक्शन में आके comment करके ये बोले कि हमारा whatsapp number है तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते हैं एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए हैं, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। आज की डेट में चार ऐसी बड़ी न्यूज़ है जो कहीं ना कहीं मैटर करती है for cryptocurrency market. In fact वो मैटर करती है complete economic factors across the globe. क्या वो चार बड़ी न्यूज़ हैं? The first is China, the second is Fed, the third is inflation, the fourth is EU gas. अब ये कहाँ कहाँ मैटर करते हैं एंड क्या क्या चीज़ें हैं जो इम्पैक्ट कर रही हैं, उनके बारे में एक एक करके बात करते हैं। Because honestly speaking अगर मैं इनको रैंकिंग करूं तो कहीं ना कहीं रैंकिंग करना बहुत मुश्किल हो जाएगा इन चारों न्यूज़ को। चारों के चारों काफ़ी इंपैक्टफुल न्यूज़ है। क्यों इंपैक्टफुल न्यूज़ है उसके बारे में भी आपको बताएंगे। सबसे पहले चलते हैं कॉइनजेको ऐप में, एक बार मार्केट का हाल देख लेते हैं फटाफट, उसके बाद बात करते हैं इन टॉपिक्स के बारे में एक एक करके। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइनजेको ऐप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है वो डाउन है 5.6%, BTC is down 3.2%, ETH is down 6.1% and कहीं ना कहीं जो मार्केट है वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है। ऑल्दो कुछ ऐसे क्रिप्टोज हैं जो अगेन ग्रीन में आए, but majority of the cryptos are still in red. And ये देख के काफी इन्वेस्टर्स वरिड हैं, ये देख के काफी लोग अब ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि मार्केट इवेंचुअली ऊपर कब आएगी। मार्केट ऊपर आएगी ये सब हमें पता है, बट वो इवेंचुअली कब आएगी उसके ऊपर काफी चीजें डिपेंड करती है कि world wide इकोनॉमी कैसी चल रही है, क्या चीजें चल रही हैं, वो जानना भी हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि हमने आपको बताया चार रीजंस, अब एक एक करके उनके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले चलते हैं चाइना में। चाइना में क्या हो रहा है, we are not talking about China Taiwan, वो हम सबको पता है कि वहां पे क्या टेंशन है, बट उसके अलावा भी चाइना में जो है इकोनॉमिक क्राइसिस हो सकती है। तो साइड में आप एक न्यूज आर्टिकल देख सकते हो जो हमने ओपन करा है। यहाँ पे लिखा है China's economy stumbles, home owners boycott mortgage payments. And कहीं ना कहीं जिन लोगों को पता है चाइना के बारे में, चाइना में ज्यादातर लोग जो इन्वेस्ट करते थे वो करते थे प्रॉपर्टीज में। मैक्सिमम अगर यहाँ पे भी आप पढ़ो, for decades buying property was considered a safe investment in China and वो लोग करते थे। बहुत सारे लोग प्रॉपर्टीज में इन्वेस्ट करते थे, बैंक से लोन लेके पैसा डाल दिया इन प्रॉपर्टीज एंड वो इन्वेस्टमेंट उनकी चलती रहती थी। आज की डेट में यहाँ पे बहुत सारे बैंक्स हैं जहाँ से विड्रॉ नहीं हो पा रहे हैं पैसे। वहीं पे कहीं ना कहीं आप लोगों ने भी न्यूज़ पढ़ी होगी रिगार्डिंग चाइना, जहाँ पे बहुत सारे बॉयकॉट्स हो रहे हैं इसको लेके एंड कहीं ना कहीं ये चीज़ जो है वो ओवरऑल अच्छी नहीं है। बैंकिंग क्राइसिस हो रही है इन चाइना एंड वो इकोनॉमी के लिए अच्छी नहीं है।
चाइना जैसे हम जानते हैं कि थर्ड बिगेस्ट इकोनॉमी है of the world, US, EU and then China. China जो है वो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट करता है वर्ल्ड वाइड इकॉनमी को, एंड ये चीज़ें उसके लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, इकोनॉमी के लिए अच्छी नहीं है, इकोनॉमिक फैक्टर्स के लिए अच्छी नहीं है वर्ल्ड वाइड। एंड कहीं ना कहीं चाइना का जो 2008 है उनका एक स्पेसिफिक जो है रिसेशन आ सकता है। That is what people are assuming. We are just letting you know क्या न्यूज़ है मार्केट में। जहाँ पे कंट्री जो है वहाँ पे इन्वेस्टमेंट डिपेंड करती थी ऑन प्रॉपर्टीज, लोग इन्वेस्टमेंट करते थे इन प्रॉपर्टीज, एंड वहीं पे बैंकिंग सेक्टर्स एकदम कोलैप्स हो जाएं, लोन जो ले रखे हैं वो गायब हो जाए, तो कहीं ना कहीं इकोनॉमी जो है वो डिपेंड करेगी, वो कहीं ना कहीं नीचे गिरेगी। And that is the scene we which we are assuming जो होगा in the second half of the year. अभी कई ऐसे बॉयकॉट चल रहे हैं, लेट्स सी क्या होता है वहाँ पे। एंड इन चारों न्यूज़ की जो हमने आपको बताया इनके पॉजिटिव इंपैक्ट अगर ये ठीक होती है तो क्या क्या हो सकता है उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे at the end of the video. The second topic जो हमने बताया था आपको इस फेडरल रिजर्व। फेडरल रिजर्व क्या है उसके बारे में हमने आपको प्रीवियसली भी बताया था, अगर आपको नहीं पता है तो डोंट वरी, फेडरल रिजर्व की बात कंटिन्यू रहेगी बाय द एंड ऑफ 22, क्योंकि बहुत कुछ इंपैक्ट करने वाले हैं फेडरल रिजर्व। फेडरल रिजर्व की जो मीटिंग्स मिनट्स आए थे वो कहीं ना कहीं मार्केट को अच्छे नहीं लगे थे एंड मार्केट वहां से नीचे आना शुरू हो गई थी। अब ऐसी क्या चीजें आई थी वो मीटिंग मिनट्स में, क्या क्या चीजें डिस्कस हुई थी, उसमें दो चीजें निकल के तो सामने आई थी। The first is inflation to remain high, जो कि कहीं ना कहीं हम लोगों को ऑलरेडी पता था। जहां पे बात हो रही थी कि इंटरेस्ट रेट बढ़ा के इन्फ्लेशन को नीचे ले जाया जाएगा एंड वो सारी चीजें होंगी, वहां पे कहीं ना कहीं अब उनकी स्टेटमेंट आई है कि इन्फ्लेशन रेट जो है वो हाई रहेंगे एंड वो नीचे आने में बहुत सारा टाइम लग सकता है। आई एम अज्यूमिंग कि एटलीस्ट पाँच छः महीने तो कहीं नहीं गए, but yes many people remains bullish कि कहीं ना कहीं मार्केट जो है वो रिकवर करेगी, इन्फ्लेशन जो है वो कम होगा। क्या होगा नहीं होगा that is a thing to be seen. But आज की डेट में जहां पे ये खुद फेडरल रिजर्व बता रहा है कि इन्फ्लेशन रेट जो है वो हाई रहेंगे आगे जाके भी, वो कहीं ना कहीं चिंता की बात है for the economy. The second thing जो उन्होंने बताया है कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो इंक्रीज होगा। अनएम्प्लॉयमेंट वैसे ही काफ़ी है आज की डेट में। अगर हम यूएस की बात करें तो वहाँ पे जहाँ पे बात हो रही है कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट इंक्रीज होगा, लोगों के पास पैसा कम पड़ रहा है बिकॉज जो इन्फ्लेशन रेट ऊपर हो रहे हैं, कुछ खरीदने जा रहे हैं तो सामान महंगा हो गया है। यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट हो रही है, नौकरी नहीं मिल रही है, पैसा नहीं आ रहा है, कुछ पैसा आ नहीं रहा है तो जा ज़्यादा रहा है, वो कहीं ना कहीं एक इम्पैक्ट करता है to a person, to a family, जो कहीं ना कहीं आज की डेट में इन्वेस्टमेंट करना भी चाहती है, वो भी कहीं ना कहीं आज की डेट में डरी हुई है। अब थर्ड चीज़ की बात करें जो है इन्फ्लेशन। यूएस में तो जो इन्फ्लेशन है वो है, उसी के साथ साथ अगर हम ईयू की बात करें, ईयू में भी काफ़ी ऐसी कंट्रीज हैं जहाँ पे इन्फ्लेशन रेट काफ़ी ज़्यादा आए। अगर हम बात करें यूके की, यूके में करंटली जो आया हुआ है 9.4% विच इज फिनोमिनल, बहुत ज़्यादा है। बट उसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि वो इन्फ्लेशन रेट इंक्रीज होकर 15% तक पहुंच सकता है by the end of the year, and वो बिल्कुल भी अच्छी न्यूज़ नहीं है। 9.4% इन्फ्लेशन वैसे ही बहुत बड़ा नंबर है, बट उसको इंक्रीज करके 15% तक पहुंचना बहुत ही ज़्यादा हो जाता है वो फॉर द इकॉनमी। उसी के साथ अगर हम स्पेन की बात करें 10.8%, फ्रांस की बात करें 6.1% एंड एस्टोनिया की बात करें तो एस्टॉनिंगली 22% इन्फ्लेशन ये निकल के सामने आया है इन कंट्रीज का।
जो कि कहीं ना कहीं काउंटर नहीं हो पा रहा है, जो कि कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन रेट जो है वो इंक्रीज होते जा रहे हैं and people are worried, people are worried about their future, people are worried कि वो सामान कैसे लेंगे, पीपल आर वरिड, वो कहीं ना कहीं डर के मारे इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाह रहे हैं आज की डेट में। They are happy with saving whatever they can. वो ऐसी जगह इन्वेस्ट करेंगे जहां पे उनको लॉस होने के चांसेस बिल्कुल भी ना हो। बेसिकली हम एफडी में पैसा डालना आज की डेट में ज़्यादा प्रेफर करेंगे rather than investing in a market जहां पे बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन है, अगर यहाँ पे इन्फ्लेशन इंक्रीज होता है। उसके साथ साथ अगर हम बात करें, जैसे हमने आपको पहले भी बताया कि यूएस जो है वो first you know major largest economy of the world, वहाँ पे कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन और फेडरल रिजर्व ने जो बताया वो अच्छा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, वो न्यूज़ अच्छी नहीं आएगी। ईयू की अगर हम बात करें तो जैसे हमने आपको बताया उसके बारे में भी कोई अच्छी खबर नहीं है। चाइना जो थर्ड बिगेस्ट इकॉनमी है ऑफ द वर्ल्ड, उसके बारे में भी कहीं ना कहीं अच्छी न्यूज़ नहीं आई, जैसे हमने आपको बताया। अब इन सारी चीज़ को एक साइड भी करते, फोर्थ न्यूज़ जो है वो कहीं ना कहीं इंपैक्ट छोड़ेगी छोड़ेगी इन दी अपकमिंग मंथ्स। वो क्या है? Gas crisis. यूरोप में हम सबको पता है कि रशिया से गैस सप्लाई होती थी। अब रशिया एंड यूक्रेन की जो फाइट चल रही है उसमें कहीं ना कहीं इंपैक्ट पड़ रहा है टू दी गैस सप्लाई जो प्रोवाइड होती थी टू यूरोप। यूरोप में वैसे ही एनर्जी क्राइसिस चल रही है आज की डेट में, कोल वोल सब कुछ बहुत महंगा हो गया है, इन्फ्लेशन रेट वहाँ पे इंक्रीज हुए हैं जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया था। उसी के साथ साथ जहाँ पे विंटर्स आ रहे हैं वहाँ पे अगर इकोनॉमिक क्राइसिस के साथ साथ गैस क्राइसिस भी होती है तो वो बहुत बड़ी न्यूज़ है। वर्ल्ड इकॉनमी कहीं ना कहीं वहाँ से चरमरा सकती है, वहाँ से कहीं ना कहीं नीचे गिर सकती है and this can be a very good factor कि मार्केट क्यों नीचे आ सकती है in the second half of the year. ये चारों न्यूज़ कहीं ना कहीं हमने फॉलो अप करनी पड़ेगी, ये चारों न्यूज़ कहीं ना कहीं हमने देखनी पड़ेगी। 2022 मैक्रो इकोनॉमी का रहा for the cryptocurrency market, कहीं ना कहीं वो न्यूज़ ने इंपैक्ट करा जो प्रीवियसली कभी इंपैक्ट नहीं करते थे Cryptocurrency मार्केट को। बट यस, इसी के साथ साथ हम लोग भी समझ रहे हैं, हम लोग भी सीख रहे हैं कि क्या-क्या चीज़ें और हैं जिसमें हमने नज़र लगा के बैठनी पड़ेगी। ये चार न्यूज़ ऐसी हैं जो मेजर न्यूज़ है फॉर Cryptocurrency मार्केट। ये चीज़ें कहीं ना कहीं आप लोगों ने भी समझनी, आप लोगों ने इनके बारे में अपडेटेड रहना है। बट जहां पे हमने इतनी नेगेटिव बातें करी हैं उसी के साथ साथ हम पॉजिटिव बात भी करते हैं। एक चीज़ आपने हमेशा याद रखना है, जैसे कि हम भी अपना नया पोर्टफोलियो जो परचेज कर रहे हैं वो इन्वेस्टमेंट करते जा रहे हैं मंथ ऑन मंथ बेसिस में। अब उसका रीज़न क्या है, क्यों इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं? जब बियर मार्केट में आप परचेज करते हो that will give you the biggest profit जब वो बुल मार्केट में मार्केट आती है। Yes, there is no doubt कि कुछ ऐसे क्रिप्टोज होंगे, कुछ ऐसे टोकन्स होंगे जो शायद गायब हो जाएं फ्रॉम the scenario, जो शायद एकदम हट जाएं, जो शायद जीरो भी हो जाएं, जो वैनिश हो जाएं, कुछ भी हो सकता है। But there will be few crypto जो आपको एस्टॉनिशिंग रिजल्ट दे सकते हैं when the bull market comes eventually. Bull market तो आएगी, बट जैसे कि काफी ऐसी नेगेटिव न्यूज आपको देखने को मिलेगी, काफी ऐसी नेगेटिव न्यूज आपको सुनने को भी मिलेगी, काफी लोग ये बोलेंगे कि बस Crypto Market का तो खत्म हो गया, and that is the scenario जो हम प्रीवियसली देख चुके हैं। जो पुराने इन्वेस्टर हैं इन Cryptocurrency मार्केट, वो ये सारी चीजें पहले सुन चुके हैं, उन्होंने आंसर दे चुके हैं। लास्ट टू वीक्स, लास्ट जुलाई में जब Crypto Market ऊपर गई थी एंड उसके बाद भी ऊपर गई थी थोड़े दिनों के लिए, काफी ऐसे लोग थे जो साइलेंट हो गए थे, who were cribbing about cryptocurrency. अब वो क्यों हुए थे? क्योंकि उन्होंने देखा यार ये तो बढ़ रहा है, इनको मैं मना करता था, मैं खुद खरीद लेता हूँ। वो लोग आज की डेट में कहीं ना कहीं लॉस में चल रहे हैं बिकॉज उन्होंने अगेन फोमो करा था, फियर ऑफ मिसिंग आउट। वो नहीं करना है हम लोगों ने। हम लोग आपको हमेशा बोलते हैं कि एसआईपी में परचेज करो, स्लोली एंड स्टेडीली आप इन्वेस्ट करते रहो cryptocurrency मार्केट में। हम भी वही कर रहे हैं, एक साथ पैसा कभी भी नहीं डालना, स्पेशली जहाँ पे इतने सारी न्यूज़ है मार्केट में जो मार्केट को नीचे ला सकती है। So we need to be very careful about the investments. वही आप लोगों ने भी करना है, यही हम आपको हमेशा बोलते आ रहे हैं। एंड cryptocurrency मार्केट में उतना ही पैसा डालो जितना कल की डेट में अगर वो जीरो हो जाए तो आपकी लाइफ में कोई भी चेंज ना हो। एंड अपनी रिसर्च करे बिना किसी भी crypto में पैसा नहीं डालना है। ये सारी चीज़ें अगर आप करते हो तो कहीं ना कहीं आगे जाके काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आपको मिल सकते हैं। इसी के साथ साथ एक और चीज़ आप लोगों को बतानी है कि काफ़ी लोग ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सर मार्केट में कब हमें प्रॉफिट देखने को मिलेगा। यार मैं हमेशा आपसे यही बोलता हूँ कि मार्केट कहाँ मूवमेंट करेगी, किस टाइम कैसी मूवमेंट करेगी, कब कौन सी बैड न्यूज़ हिट करती है मार्केट को, कोई नहीं बता सकता। We are here to do our speculation, we are here to do our assumptions. आप लोग भी वही करते हैं एंड उसी की तरह हम लोग भी प्लान करते हैं थिंग्स, हम लोग भी प्लान करते हैं अपनी investment. The best which we can do is आप लोगों को ये दिखा सकते हैं कि हमने क्या क्या इन्वेस्टमेंट कर रखी है, बट उसके बाद भी हम आपसे यही बोलते हैं कि अपनी रिसर्च करे बिना कोई भी crypto परचेज ना करें, क्योंकि हमारा रिस्क हम ले रहे हैं अपने पैसे से। आप भी अपना रिस्क ले सकते हो अपने पैसे से, बट यस रिसर्च करने के बाद। एंड उसी के साथ साथ आपको ये भी बताना है कि hope for the best but prepare for the worst. हमेशा उम्मीद करते रहो कि बहुत अच्छा होगा, बट जो सबसे बुरा होगा उसकी भी तैयारी आप लोग पूरी रखें। विद दैट सेड गाइज, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.